कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में जितने भी हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते थे वो सारे क्वेश्चंस। और आज के सेशन में शुरू हो रहा है INDIAN PENAL CODE 1860 और INDIAN PENAL CODE 1860 में आज हम जो है हमारे सेक्शन नंबर 34, 35 तक जितने भी इंपॉर्टेंट MCQs बनते हैं Prelims के जो है पॉइंट ऑफ व्यू से उनको डिस्कस करने वाले हैं। Good morning Blossom, good evening Blossom sisters, clear? तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। सबसे पहले अगर आपने इनमें से किसी भी सोशल मीडिया हैंडल्स पर हमको अभी ज्वाइन नहीं किया है तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे, लिंक्डइन पे और इंस्टाग्राम पे, ठीक। और अगर आपको आज के सेशन की जो है पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप इस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, यहाँ पे ये पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराई जाती है। Very good evening Monika ji, very good evening Tarun ji, Dev Prasad ji, very good evening. अब एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है कि Uttar Pradesh judiciary का नोटिफिकेशन आने वाला है और आपको जल्द ही इसी मंथ में नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। जो भी लोग हमारे यूपी को टारगेट कर रहे हैं उनके लिए मैं जो है डेली छह बजे क्या कहते हैं टारगेट UP judiciary में लेकर आता हूं सारे के सारे इंपॉर्टेंट और एमसीक्यू क्वेश्चंस, ठीक। और उसी के जो है ध्यान में रखते हुए UP judiciary के बच्चों के लिए एक स्पेशल ऑफर है कि StudyIQ प्रोवाइड कर रहा है स्मार्ट judiciary कोर्स, जो कि आपका सिर्फ और सिर्फ यूपी की स्टेट के लिए ही डिजाइन किया गया है, ठीक। इसमें आपके लिए कवर किए गए हैं सारे के सारे Major Laws, सारे के सारे Minor Laws, और इसमें स्पेसिफिकली आपको प्रोवाइड किए जाते हैं जो है यूपी के सारे के सारे Local Laws Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से और Mains के पॉइंट ऑफ व्यू से। और जो भी ये हमारा मोस्ट वैल्यूएबल कोर्स है UP judiciary का, उसका कंपाइलेशन आपको मिलता है सिर्फ और सिर्फ जो है हमारा 12,499 में, अगर आप यूज करते हैं अपूर्व का कोड। अगर आप यूज करते हैं एपीयू कोड जो है हमारे वेबसाइट पर जाकर, तो आपको एक्सक्लूसिव यूपी का कोर्स मिल जाएगा सिर्फ और सिर्फ बारह हजार चार सौ निन्यानवे रुपये में। और अगर आपको यही कोर्स डबल वैलिडिटी के साथ चाहिए तो ये आपको फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज में मिलता है जब आप यूज करते हैं अपूर्व एपीयू, ठीक है। अपूर्व का कोड यूज करने पर आपको ये कोर्स मिल जाएगा। Good evening all of you. अगर मेरी आवाज क्लियर आ रही है तो एक बार थम्स अप कर दीजिए। क्लियर है आवाज? बोर्ड साफ दिखाई दे रहा है? सब लोग आ गए? Good evening Bushra ji, Indrajeet ji, very good evening. Vaini ji आ चुकी हैं, शिक्षा मलिक भी हैं, ठीक। जो भी बच्चे यूपी की तैयारी कर रहे हैं, ठीक, और अगर जितने भी लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं, मैं उनसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि जितने भी लोग, ठीक, आपके आस पड़ोस में, आपके फ्रेंड सर्किल में, आपके कॉलेज वाले लोग judiciary की तैयारी कर रहे हैं और टारगेट कर रहे हैं UP judiciary को। देखो यूपी में ना बहुत सारे बच्चों को वेट रहता है, इंतजार रहता है, क्योंकि पिछली लास्ट वैकेंसी आई थी दो हज़ार अठारह में। 18-19 में जो है 610 सीटें आई थी। उसके बाद देखो 20, 21, 22, ठीक, पूरा 22 निकल गया, चार साल हो गए अभी तक कोई वैकेंसी नहीं आई। तो इस बार भी जो है ना बम्पर वैकेंसी आने के चांसेस हैं, ठीक। तो बम्पर वैकेंसी आने के चांसेस हैं और आपसे ये मौका मिस नहीं होना चाहिए। इसी वजह से स्टडी आईक्यू ने आपको दिया है यूपी जो है Uttar Pradesh Judicial Services का स्मार्ट कोर्स, ठीक है। और आप इसको परचेस कर सकते हैं अपूर्व के कोड को लगाकर, एपीयू आपको लगाना है बारह हजार चार सौ निन्यानवे में, ठीक। बाकी चलें शुरू करें सेशन को, चलिए शुरू करते हैं। आज जो है हम डिस्कस करने वाले हैं MCQ question of Indian Penal Code 1860 से रिलेटेड, और जो है हमारा आज डिस्कशन होने वाला है सेक्शन वन से लेकर जो है सेक्शन 34 तक। इतने एमसीक्यू जो है आज कवर करेंगे, क्योंकि हमारा जो है इंट्रोडक्टरी पार्ट जो है INDIAN PENal CODE का, ठीक, वहां से ही बहुत ज्यादा Prelims के एमसीक्यूज बन जाते हैं, ठीक। चलिए शुरू करते हैं। Aparajita Roy, very good evening. चलिए शुरू करें, ठीक। आइए पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, who prepared the first draft of Indian Penal Code 1860? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शंस हैं आपका जो है पहला कैनिन, दूसरा बेंटिक, तीसरा स्टीफेंस, चौथा मैकॉले, ठीक। बताइए जल्दी से, बताइए जल्दी से इसका सही आंसर क्या होगा कि INDIAN PENal CODE 1860 का ड्राफ्ट किसने तैयार किया था। देखिए किसने तैयार किया था ये आंसर जो है सभी बच्चे दे सकते हैं, लेकिन किस ईयर में तैयार किया था कोई मुझे बता सकता है कि ईयर कौन सा था जब हमारा ipc बन के रेडी हुआ और गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को जो है दिया गया था। देखो जब बात होती है ना INDIAN PENal CODE की, ठीक, तो INDIAN PENal CODE को ड्राफ्ट किया गया था हमारा, ठीक है, 1834 में। और ये ड्राफ्ट किया था किसने, हमारे जो मैकॉले थे, ये जो है ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड थे, और इसको जो है हैंडओवर किया गया government governor general of India को 1835 में, ठीक। 1835 में जो है क्या कहते हैं इसको, इनको हैंडओवर कर दिया गया, और उसके बाद क्या 1860 में इसको जो है लेकर आया गया। और इसकी इन्फोर्समेंट डेट देखते हैं कौन बच्चा हमें सबसे पहले बताता है कि INDIAN PENal CODE को किस दिन इन्फोर्समेंट या फिर किस दिन से ये इंडिया में लागू हुआ। देखते हैं कितने लोग बताते हैं। 1860 का ये एक्ट है, ठीक, तो ये इन्फोर्समेंट जो है इसकी कब हुई। एक बच्चे का आंसर आया है, दूसरे ने आंसर किया है, ठीक, कुछ बच्चे इसमें गलत कर रहे हैं। देखो INDIAN PENal CODE का ड्राफ्ट जो है पूरी तरह से बनके 1835 में हो गया था, लेकिन कुछ कारणों की वजह से इसको एप्लीकेबल नहीं किया गया। फिर क्या हुआ, 1860 में जो है दोबारा से इसको लाया गया, लेकिन इसका इन्फोर्समेंट डेट जो है, जो ये कमेंस हुआ है, ये जो लागू हुआ है ना, वो डेट है हमारी कौन सी, फर्स्ट जैन 1860।
टू से जो है INDIAN PENAL CODE ने क्या किया, INDIAN PENal CODE को इंडिया में लागू कर दिया गया। और सभी लोगों ने बिल्कुल जो है सही आंसर किया है। और मैं अब ये बताना चाहता हूं जिन लोगों जिन लोगों को ये नहीं पता है कि StudyIQ Judiciary ने प्रोवाइड किया है आपके लिए टारगेट UP judiciary की एक पूरी सीरीज, जिसमें हम डेली बच्चों को शाम को छह बजे मिलते हैं और हर एक सब्जेक्ट के MCQs कराते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से रिलेटेड जो है लास्ट क्लास में ही हमने सारे MCQs को chapter wise, part wise, least important, most important और जो है नॉर्मल क्वेश्चंस को भी एक एक करके डिस्कस किया है। तो वो सारे लोग जो है जाकर वहां पे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के सारे पार्ट्स देख सकते हैं। और आज से INDIAN PENal CODE को शुरू कर रहे हैं और कर रहे हैं टारगेट किसको, कौन से स्टेट को टारगेट कर रहे हैं, टारगेट कर रहे हैं UP judiciary को। और मेरी एक रिक्वेस्ट आपसे ये है कि जितने भी लोग, जितने भी फ्रेंड्स आपके जानने वाले हैं और आपके साथ में तैयारी कर रहे हैं यूपी की या फिर किसी भी अदर जो है स्टेट की, तो उनसे आप बोल सकते हैं कि डेली MCQs practice कराई जाती है StudyIQ के इस चैनल पर और छह बजे मैं आपको मिलता हूं। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे शुरू करें। Cardinal principle of criminal law nullum crimen sine lege, ठीक, का मतलब क्या है, जल्दी से बताइए कि ये जो लैटिन वर्ड है इसका क्या मतलब है। ऑप्शन ए, नो क्राइम और punishment can exist without a pre existing penal laws. B, a man is presumed to be innocent until proven guilty. C, ignorance of law is no excuse. Option D, an act must be accompanied by a criminal intent to constitute an offence. जल्दी से देखते हैं इसका आंसर कौन-कौन सही देता है। संदीप सिंह जी ने आंसर किया है, सानू जी ने आंसर किया है, बुसरा ने आंसर किया है, वैनी ने आंसर किया है। ठीक, देखो ये जो मैक्सिम है इसका लिटरल मीनिंग है नो क्राइम और punishment can be exist without a pre existing law. इसका मतलब क्या है कि अगर कोई भी लॉ नहीं है और उसमें वो जो है क्या है, कोई भी उसको ऑफेंस नहीं बनाया गया है और उसको पनिशमेंट उसकी नहीं बताई गई है, तो ऐसे केसेस में जो हमारे ऑफेंस ही नहीं है तो इसमें हम किसी भी व्यक्ति को पनिश नहीं कर सकते। ये क्रिमिनल लॉ का बेसिक फंडा भी है। ठीक, तो ए इसका जो है करेक्ट आंसर है। जिन लोगों ने सही आंसर दिया है उनका तो बहुत सही, लेकिन कुछ लोगों ने इसमें गलत आंसर किया है। ठीक, तो वो इस चीज को अपने वेयर एक्ट में तुरंत के तुरंत यहीं पे लिख लेंगे, क्योंकि ये यूपी के Prelims के लिए इंपॉर्टेंट मैक्सिम है। क्लियर, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। Crime is said to be an act which is both forbidden by law and against the moral sentiments of the society. ये कथन जो है, ये डेफिनेशन किसके द्वारा दी गई है, जल्दी से बताइए।
Option A Stephen, option B Powell, option C Pound, option D Bentham. देखो ये जो हमारी डेफिनेशंस हैं, ठीक, ये डेफिनेशंस भी, ठीक, Amita Dubey very good evening, definitions भी यूपी और खास करके Bihar, ठीक, यूपी Bihar में ये जो है डेफिनेशंस इस तरीके की जो भी हमारे ऑथर्स ने दी हुई होती हैं उनसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। और आपको देखने को मिलेगा कि हर एक सब्जेक्ट में, चाहे हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हो जिसमें भी लैंडमार्क जो है जजमेंट आए हैं उनके कोट्स आपको मिलेंगे, ipc में जो है जो भी हमारे ऑथर्स हैं उनकी जो डेफिनेशन है वो देखने को मिलेंगी। तो जल्दी से इसका सही आंसर बताइए कि इसका सही आंसर ये डेफिनेशन किसने दी है। अभी तक भी जो है किसी भी बच्चे ने सही आंसर नहीं दिया है, ठीक। देखो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, ठीक। स्टीफन ने ये जो है क्राइम की डेफिनेशन प्रोवाइड की है और ये जो है Prelims के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक। जल्दी से इसको जो है क्या कहते हैं लिख लीजिए अपने बेयर एक्ट में कहीं भी कि ये जो डेफिनेशन प्रोवाइड की गई है क्राइम की, ये डेफिनेशन स्टीफन द्वारा प्रोवाइड की गई है और UP Prelims के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर, आगे चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, section one of the Indian Penal Code 1860 deals with, ठीक, क्या बता रहे हैं कि section one of Indian Penal Code जो है किससे डील करता है। पहला डेफिनेशन ऑफ क्राइम से, दूसरा title and extent of operation of the code, तीसरा title and jurisdiction of the code, चौथा नन ऑफ द अबव। बहुत सारे लोगों ने इसका आंसर किया है, वैनी ने आंसर दिया है, अर्चू ने आंसर दिया है, साक्षी शिक्षा मलिक ने आंसर दिया है, अर्पित, वैनी, इंडियन कल्चर, अशोक, ठीक, और सभी ने इसका सही आंसर किया है। B is the correct option. जो सेक्शन वन है हमारा वो बताता है ipc का title and the extent of operation of the code, जिसमें हमें बताया गया है कि this act may be called as Indian Penal Code 1860 and it ex to it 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 extend to whole of India, ठीक है। और जो एक्सेप्ट Jammu कश्मीर वाला क्लॉज था वो हटा दिया गया है, अब वहां पे भी हमारे लॉज जो है क्या होते हैं, एप्लीकेबल होते हैं जब से हमारा आर्टिकल 370 को पार्लियामेंट ने हटाया है तब से। तो option B is the correct answer of this question. चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। It is the maxim older than the law of England that no man is guilty unless his mind is guilty. This observation was this it was observed by Lord Arbinger in which case? पहला हेडिंग वर्सेस प्रिंस, दूसरा आर वर्सेस ऑल्डे, तीसरा आर वर्सेस फ्लावर, चौथा ब्रांड वर्सेस वुड्स। ये देखते हैं, देखो हिंदी मीडियम का तो बैच नहीं है और कोर्स भी हिंदी मीडियम में नहीं है, ठीक, इंग्लिश मीडियम का कोर्स है, लेकिन जो आपको पढ़ाया जाता है टीचर्स के द्वारा और जो आपको समझाया जाता है वो हिंदी में ही समझाया जाता है, लेकिन जो पीपीटीज प्रोवाइड की जाती हैं वो आपकी इंग्लिश में ही प्रोवाइड की जाती हैं। तो ये इंग्लिश और हिंदी का कॉम्बिनेशन है, इंग्लिश बोल सकते हैं, इंग्लिश में आपको पढ़ाया जाता है और पीपीटीज भी प्रोवाइड कराई जाती हैं। चलिए इसका आंसर करिए, देखते हैं कितने लोग इसका सही आंसर देते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है UP Prelims के लिए, ठीक, और UP Prelims के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आपको ये क्वेश्चन पता होना चाहिए, ठीक। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारे यूपी के लिए। जल्दी से अगर यूपी को टारगेट करना है और यूपी इस बार निकालना है तो आपको इस तरीके के क्वेश्चन तो आने ही आने चाहिए। देखो इसका जो सही आंसर है ना, इसका जो सही आंसर है वो है option number B, R versus all day में ये स्टेटमेंट लिया गया है और वहां पे ये स्टेटमेंट बोला गया था। तो किसी भी बच्चे ने सही आंसर नहीं किया है, अब तक किसी का सही आंसर नहीं आया, तो इसको प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है कि अपने बेयर एक्ट में लिख लो। ये जो है यूपी और Bihar के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्लियर, आगे चलते हैं। Next question on your screen, the essential ingredient of crimes are, ठीक, एसेंशियल इंग्रेडिएंट्स क्या होते हैं एक क्राइम को करने के लिए? पहला मोटिव, मेंसीरिया एंड एक्टरसीरिया, ठीक, दूसरा मोटिव, इंटेंशन और नॉलेज, तीसरा मेंसीरिया एंड एक्टसीरिया, चौथा नॉलेज, इंटेंशन और एक्शन। जल्दी से इसका आंसर कीजिए, क्या आपके हिसाब से सही आंसर होना चाहिए? Arpit Dwivedi, Bushra Fatima, three D science hub, ठीक, डे ड्रीम, शिवानी। देखो यहाँ पे क्या है, इंडिया में इंग्रेडिएंट्स देखे जाएं क्राइम को करने के लिए तो दो इंग्रेडिएंट निकल के आते हैं, पहला मेंसीरिया और दूसरा एक्टसीरिया। मेंसीरिया मतलब आपने किसी भी ऑफेंस को करने के लिए, क्राइम करने के लिए क्या किया है, आप प्रिपरेशन की है, प्लानिंग की है, ठीक, और प्लानिंग करने के बाद आपने उस एक्ट को, क्राइम को, ऑफेंस को कर दिया है, उसके लिए आपने एक्ट कर दिया है, ठीक। एक्ट के कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं इससे मतलब नहीं है, ठीक। आपको किसी को गोली मारनी थी, आपने गन खरीदी, जाकर आपने गोली मार दी, गोली उसके लगी या नहीं लगी इससे फर्क नहीं पड़ता, आप जो है अटेम्प्ट के लिए भी पनिशेबल माने जाओगे। तो दो है हमारे जो है लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो option C is the correct answer of this question. Clear?
आगे चलिए, शिवानी जी कह रहे हैं यस सर भूल गए, मतलब क्या भूल गए, समझा नहीं मैं। चलो आगे चलते हैं, next question on your screen, right. Which one of the following cases not related to mens rea? जल्दी से बताइए इनमें से कौन सा जो है क्या है केस रिलेटेड नहीं है मेंस रिया से। ठीक, ऑप्शंस आपके स्क्रीन पे हैं। शिवानी जी, एक बच्चे ने इसका आंसर किया है, निक्की कौर ने भी इसका आंसर किया है, कृपा सभी लोग इसका जो है सही आंसर कर रहे हैं। ऑप्शन डी बीरेंद्र कुमार गौर वर्सेस ठीक एम्परर का केस जो है वो रिलेटेड नहीं है हमारे किससे, not related to mens rea. ठीक, बाकी ये तीनों जो केस हैं हमारे यहाँ पे लिखे हुए हैं वो जो है मेंस रिया से रिलेटेड, जो क्या है मेंस रिया से रिलेटेड है। तो option D is the correct answer of this question. ठीक, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और next question on your screen, which one of the following is not general generally an essential elements of crime. अब जल्दी से मुझे बताइए एक क्राइम को करने के लिए कौन कौन सी रिक्वायरमेंट होती है और एक क्राइम को करने के लिए क्या क्या चीजें एसेंशियल हैं, ये आपको मुझे बताना पड़ेगा। Option A is actus serious, option B mens rea, option C motive, ठीक, ऑप्शन डी ह्यूमन बीइंग। देखते हैं इसका कौन कौन लोग सही आंसर करते हैं। देखो एक्ट सीरियस मैंने अभी आपको बताया एक एसेंशियल एलिमेंट है क्राइम का, मेंस रिया भी एक एसेंशियल एलिमेंट है क्राइम का, ठीक। और क्राइम कर कौन रहा है, ह्यूमन बीइंग क्राइम कर रहा है, ठीक, और किसके अगेंस्ट कर रहा है, दूसरे ह्यूमन बीइंग के अगेंस्ट कर रहा है, ठीक, तभी ये क्राइम माना जाएगा। तो ये जो तीनों चीजें निकल कर आती हैं ये हमारा एक जो है क्या क्राइम का मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है किसी भी क्राइम को करने के लिए। लेकिन मोटिव की जो है कोई भी वैल्यू नहीं होती है यहाँ पे, क्लियर। तो option C is the correct answer of this question. Moving ahead, next question on your screens, in which one of the following offence mens rea is not an essential element. जल्दी से बताइए कि इनमें दर्शाए हुए ऑफेंसेस के बीच में मेंस रिया जो होता है वो जो है क्या है, वो जो है एसेंशियल कंडीशन नहीं है, ठीक। जल्दी से बताओ इसका। पहला असॉल्ट, दूसरा बाइगेमी, तीसरा डिफेमेशन, चौथा नन ऑफ द अबव। क्या हमारे असॉल्ट में हमारा क्या कहते हैं किस चीज का, जल्दी से बताओ, मेंस रिया की जरूरत है, बाइगेमी के अंदर मेंस रिया की जरूरत है, डिफेमेशन के अंदर मेंस रिया की जरूरत है, या फिर तीनों में ही जरूरत है, नन ऑफ द अबव इसका सही आंसर है। जल्दी से कमेंट्स में आप बताइए।
देखो यहाँ पे जो बात हो रही है ना, ये पूछ रहा है कि किसमें मेंसीरिया की जरूरत नहीं है, ठीक। तो जब बात होती है सेक्शन 494 बाइगेमी के केस में, ठीक, बाइगेमी के केस में जो है सेक्शन 494 मेंसीरिया की रिक्वायरमेंट नहीं होती। तो इसका जो सही आंसर हुआ option number B is the correct answer. Clear? आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सभी लोगों ने सही जवाब दिया है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, नाइस। आगे चलते हैं। Which one of the following is not sine qua non for making the personal criminally liable? जल्दी से बताइए, ठीक। साइन क्वा नॉन कौन सा नहीं है? Actus serious, mens rea, motive, all of the above, तीनों ही नहीं है। जल्दी से बताओ। देखो ये क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछा जा सकता है और इसी तरीके से हमने देखा है ये वाला क्वेश्चन कई बार बहुत सारे स्टेट के Prelims एग्जाम में पूछा गया है, ठीक। तो इसका जो सही आंसर आपके हिसाब से होना चाहिए, ठीक, वो कौन सा होना चाहिए? अभी ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया है दूसरे प्रोस्पेक्टिव से और दूसरे उसकी लैंग्वेज से, इसका भी सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक। मोटिव की जो है रिक्वायरमेंट नहीं है कोई भी क्राइम करने के लिए, और अगर आपसे साइन क्वा नॉन के बारे में पूछ लिया जाए तब भी आप जो है इसका ऑप्शन नंबर सी ही आंसर टिक करके आएंगे। क्लियर? आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, an act forbidden by law and which is at the same time revolting to the moral sentiments of the society is called crime, ठीक। It is said by, ठीक, ये जो हमारी क्राइम की डेफिनेशन है, ठीक, वो किसने दी है? पहला कीटन, दूसरा ऑस्टिन, तीसरा स्टीफेंस और चौथा पैटन। जल्दी से देखते हैं कि ये क्राइम की डेफिनेशन किसने दी है। किसी बच्चे को ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है Prelims के लिए, पता है या नहीं पता? जल्दी से बताइए कि ये जो है हमारी क्राइम की डेफिनेशन किसने दी है, सेंटिमेंट्स ऑफ सोसाइटी की बात कौन करता है। देखो इन डेफिनेशंस को याद करने का क्या तरीका होता है ना, इन डेफिनेशंस को याद करने का तरीका होता है कि जो डेफिनेशन है उसका जो है आप कोई कोर पार्ट निकाल लें, ठीक, कोर पार्ट निकाल के उसको याद कर लें, ठीक। तो यहाँ पे moral sentiment of the society की जब बात होती है, ठीक, तो ये बात किसने कही है? ये बात कही है हमारे स्टीफेंस ने। किसने? Option C is the correct answer. सारे ही लोगों ने इसका सही आंसर दिया है, बहुत अच्छे। और जिन लोगों ने गलत आंसर किया है उनसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी अपने बेयर एक्ट में लिख लो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसे डेफिनेशंस वाले क्वेश्चन दो तीन मार्क्स के आपको UP Prelims में देखने को मिलेंगे। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और next question, which one of the following is normally an essential element of crime? जल्दी से बताओ, ठीक। इसको देखते हैं कौन सही जवाब देता है कि क्राइम को करने के लिए एक एसेंशियल एलिमेंट क्या है। जल्दी से देखते हैं इसका सही आंसर कौन करेगा।
ऑप्शंस आपके स्क्रीन पे हैं। पहला ऑप्शन है वायलेशन, दूसरा है एक्ट सीरियस, तीसरा है मोटिव और चौथा है विल। कि किसी भी क्राइम को कमिट करने के लिए, ठीक, किसी भी क्राइम को कमिट करने के लिए कौन सी चीज रिक्वायर्ड है, ठीक। तो इसका सही आंसर है option number B, option number B act serious required condition है हमारी किसी भी क्राइम को करने के लिए। क्लियर? तो मैंने आपको पहले ही बताया मेंसीरिया और जो है एक्ट सीरियस दोनों ही जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है अगर कोई भी क्राइम कमिट करना है तो। क्लियर? आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। A is a good swimmer, looks B drowning but does not try to save A, A committed the offence of. यहां पे क्या कह रहा है कि एक ए है, व्यक्ति ए जो है क्या है, बहुत अच्छी स्विमिंग जानता है, वो जो है देख रहा है कि बी उसके सामने डूब रहा है लेकिन वो उसको बचाता नहीं है। तो ए ने यहां पे कौन सा ऑफेंस किया है? पहला मर्डर, दूसरा culpable homicide not amounting to murder, तीसरा causing death by death due to negligence act, चौथा नॉट कमिटिंग एनी ऑफेंस। जल्दी से इसका आंसर करिए। Very good evening Irfan Khan. अच्छा, इसका तो आंसर सबने सही दे दिया, ठीक, बिल्कुल सही आंसर दिया है कि एक गुड स्विमर है, वो देखता है कि बी डूब रहा है और वो जो है क्या है, वो उसको बचाने नहीं जा रहा, तो उसने जो है कोई भी ऑफेंस कमिट नहीं किया एज पर ipc. तो डी जो है क्या है, D is the correct answer, not committed any crime. अब थोड़ा ट्विस्ट लाते हैं, ठीक। ए की ड्यूटी है, क्या है, ए की ड्यूटी है कि स्विमिंग पूल जो है, स्विमिंग पूल में कोई भी इंसान अगर डूबता हुआ वहां पे दिख रहा है तो ऐसे केसेस में ए जो है क्या है, वहां पे प्रोफेशनली अपॉइंट किया गया है इस चीज के लिए कि वो उनको बचाएगा डूबते हुए लोगों को, ठीक। तो ऐसे केसेस में आप मुझे ये बताइए, तो स्विमिंग पूल में अब क्या है, बी जो है स्विमिंग कर रहे हैं, इनको स्विमिंग नहीं आती है, स्विमिंग पूल में डूब रहे हैं, ठीक। तो ऐसे केस में ए भाई साहब आराम से बैठ के देख रहे हैं, ठीक, और बी को नहीं बचा रहे, तब किस चीज के लिए लायबल होंगे? देखो, तब जो है वो ऑफेंस के लिए लाइबल होगा कि उसकी देखरेख में उसको अपॉइंट किया गया था स्विमिंग पूल को, स्विमिंग पूल की देखरेख करने के लिए, और उसकी ड्यूटी थी कि कोई अगर व्यक्ति वहां पे डूब रहा है तो डूबने के बाद वो उसको बचाए, लेकिन वो तब भी नहीं करता है तो उसने ऑफेंस किया है, तब जो है वो वॉयलेशन होगा, ठीक। क्लियर, INDIAN PENAL CODE का, ठीक। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे।
A national of Pakistan fires from other side of the border and a person within the Indian border is killed, ठीक, the relatives, friends and other Indians rush and drag to the Pakistani to border Indian police station, ठीक, can the Indian courts try the accused of murder. यहां पे पहले क्वेश्चन को समझ लो, क्या कहना चाह रहा है कि एक जो है पाकिस्तानी है, ठीक, यहाँ पे मान लीजिए ये बॉर्डर है, ये पाकिस्तान का एक इंसान है, ये फायरिंग कर रहा है, यहाँ पे जो है इंडियन लोग हैं, ठीक, यहाँ पे इंडियन लोग हैं, तो ये इधर से फायरिंग कर रहे हैं और इन इनकी जो है डेथ हो जाती है इधर फायरिंग की वजह से। अब ये क्या करते हैं, जो इसके रिलेटिव है वो भाग के जाते हैं और इसको उठा के ले आते हैं और इंडियन कोर्ट्स में प्रेजेंट कर देते हैं। तो क्या इंडियन कोर्ट्स जो है पाकिस्तान वाले व्यक्ति को जिसने मर्डर किया है किसी भी इंडियन का, ठीक, तो उसको जो है पनिशमेंट दे सकती हैं? Option A no, Indian courts have no jurisdiction. Option B yes. Option C he shall be handed over to the Pakistan authority for the trial in Pakistan. Option D none of the above. ओफो, सारे के सारे बच्चों ने इसका आंसर गलत किया है। एक बच्चे का आंसर अब तक सही आया है, वो है शिवानी सिंह जी, ठीक, जितेंद्र जी का भी आंसर सही है, अमित दुबे जी का आंसर सही है, अभिषेक गौतम का आंसर सही है। देखो इंडियन कोर्ट्स के पास ज्यूरिडिक्शन है उस व्यक्ति को ट्राई करने का। अब इसको समझा देता हूं कैसे। देखो कोई भी इंडियन, पहले तो एक चीज समझ लो, ठीक, कोई भी इंडियन पर्सन है ना, मान लो ये इंडियन व्यक्ति है, ठीक, तो इनके सर पे ये मान लो सर पे जो है ipc रखी हुई है, समझ गए। जैसे मैं एक इंडियन पर्सन हूँ, मेरे पास इंडिया की सिटीजनशिप है और मेरे तो जहां जहां मैं जाऊंगा ऑल ओवर द वर्ल्ड, ठीक, तो मेरे सर पे जो ipc का डंडा है ना वो हमेशा रहेगा। तो मेरे सर पे ipc रखी है तो मैं पूरे भी ऑल ओवर द वर्ल्ड कहीं भी जाता हूं और जो है ऑफेंस करता हूं। ऑफेंस मतलब जो भी INDIAN PENAL CODE में पनिशेबल कोई भी क्राइम है उसको अंजाम देता हूं, तो मेरे ऊपर, ठीक है, ipc के तहत इंडियन क्या होगा, इंडियन कोर्ट्स जो है ट्रायल चला सकते हैं, इररिस्पेक्टिव ऑफ कि मैंने कहीं भी क्राइम किया हो। अब आ जाओ दूसरी चीज पे। दूसरी चीज क्या है? दूसरी चीज कि कोई भी इंडियन, ठीक, या फिर कोई भी इंडिया का शिप या फिर एयरक्राफ्ट, ठीक, या फिर किसी भी इलेक्ट्रॉनिक मींस के थ्रू, ठीक, क्या इन तीनों ही कंडीशन में कोई भी इंडियन है या फिर कोई भी इंडिया में रजिस्टर्ड शिप और एयरक्राफ्ट है या फिर किसी भी इलेक्ट्रॉनिक मीन्स से इंडिया से बाहर, ये तीनों चीजें हैं और इंडिया के किसी भी व्यक्ति को, शिप को, एयरक्राफ्ट को या फिर इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से इंडिया में कोई भी इफेक्ट पहुंचा रहे हैं, ठीक, तो वो सारे के सारे पर्सनों को भी क्या किया जाएगा, ipc के तहत लाकर यहाँ पे उनका ट्रायल किया जा सकता है, ठीक। तो समझे, दोनों ही बातें हैं। इंडियन सिटीजन कहीं बाहर जाके क्राइम करेगा तो ipc उसके सर पे है, जहां जहां वो जाएगा उसको फॉलो करना पड़ेगा, ठीक। और इंडिया में रजिस्टर्ड कोई शिप है, एयरक्राफ्ट है, उसके अगेंस्ट में कोई ऑफेंस हो रहा है, इंडियन सिटीजन के अगेंस्ट में कोई ऑफेंस हो रहा है, ठीक, या फिर किसी भी इलेक्ट्रॉनिक माध्यम के थ्रू जो है क्या किया जा रहा है, इंडिया पे अटैक किया जा रहा है, ठीक, साइबर क्राइम हो गई, ये सब जो है, ठीक, तो ये सारी चीजें भी जो है ipc में कवर की गई हैं। इसी वजह से जब ये इसको ये इंडिया में उठाकर ले आए पाकिस्तान से इसके रिलेटिव, और मरा कौन है, मरने वाला जो है क्या है हमारा, मरने वाला है हमारा इंडियन सिटीजन, ठीक। तो क्राइम किसके अगेंस्ट हुआ, इंडियन सिटीजन के अकॉर्डिंग, तो ये है इसका जो है इंडियन कोर्ट्स के पास पावर है कि उसको ट्राई कर सकते हैं। क्लियर, ये इसका पूरा डिटेल्ड सॉल्यूशन है। बहुत सारे लोगों में जो है इसके लिए जो है क्या होता है, बहुत सारे लोगों को इसका कंफ्यूजन होता है। क्लियर, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, in every statute means mens rea is to implement unless contrary is shown, this view was expressed in, कौन से केस में कहा गया था? श्रेया वर्सेस डिरुडजेन, ठीक, दूसरा R versus Dudley and Stevenson, तीसरा हार्डिंग वर्सेस प्रिंस, चौथा आर वर्सेस प्रिंस। ये जो स्टेटमेंट है, ये जो एक्सप्रेशन है, बताइए कौन से केस में कहा गया था? नहीं, आर वर्सेस प्रिंस में नहीं कहा गई ये बात, किसी ने भी इसका सही आंसर नहीं किया है। ये जो है हमारा श्रेया, ऑप्शन नंबर ए, ये जो कथन लिया गया है वो लिया गया है श्रेया वर्सेस डेरुट्स, श्रेया वाले केस से। क्लियर, तो इसका जो सही आंसर है, इस ये जो एक्सप्रेशन लिए गए हैं वो हमारे श्रेया केस से लिए गए हैं, तो A is the correct answer. Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, इसको लिख लीजिए, ठीक। ब्लॉसम सिस्टर्स ने इसका सही आंसर दिया है। Next, moving ahead, next question, under section 10 of Indian Penal Code man denotes a male human, ठीक, तो being of male human being of कितनी एज का होगा वो मेल, ठीक, 16 साल, 18 साल, 21 साल और एनी एज। किस रिस्पेक्ट में पूछ रहे हैं? Under section 10 of Indian Penal Code जो मैन को परिभाषित करता है उसमें जो है मेल ह्यूमन बीइंग जो है क्या है, कितनी एज का होना चाहिए। जल्दी से देखते हैं इसका सही आंसर कौन कौन देता है। सभी लोगों ने इसका सही आंसर किया है। देखो, अगर बात होती है सेक्शन 10 ऑफ ipc की, तो वहां पे जो मेल की परिभाषा दी गई है उसमें कवर किया गया है किसी भी एज का कोई भी मेल पर्सन, ठीक है। तो option D is the correct answer of this question, और सभी लोगों ने इसका बिल्कुल ही बहुत ही बेहतरीन तरीके से जो है सही आंसर किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, Transgender has been recognized as the third gender with all rights and a right to reservation by the Supreme Court in case of. ठीक, यहाँ पे कह रहा है कि जो हमारी थर्ड जेंडर कम्युनिटी है, मतलब जो ट्रांसजेंडर लोग हैं उनको जो है राइट्स एज अ जो है एज अ ट्रांसजेंडर कब उनको और किस केस से राइट्स दिए गए। पहला Naz foundation versus government of NCT Delhi, दूसरा Baljit Singh versus state of Haryana, तीसरा NALSA versus union of India, चौथा ठीक Brijesh Venkata versus state of Karnataka. जल्दी से बताइए कि ट्रांसजेंडर को ट्रांसजेंडर का दर्जा किस केस के थ्रू मिला है। देखो पहले ट्रांसजेंडरों को क्या था, हमारा कोई भी जो है क्या है, कोई भी हमारा जो है क्या नहीं दिया गया था, उनको किसी भी नेम से रिकॉग्नाइज नहीं किया जाता था, ठीक। लेकिन इनको एक थर्ड जेंडर बना दिया गया, जैसे मेल और फीमेल हमारे किसी भी फॉर्म में देखने को मिलता है, अब आपको वहां पर ट्रांसजेंडर का भी कॉलम देखने को मिलता है, क्योंकि इनको एक थर्ड कैटेगरी दे दी गई और ये दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, और ये बात कही गई है हमारे NALSA versus union of India के केस में। 2014 का ये जो लैंडमार्क जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का, और इसमें जो है ट्रांसजेंडर को थर्ड जेंडर का राइट दिया गया है। जितने भी लोगों ने यह आंसर किया है बिल्कुल सही आंसर किया है, एक्सेप्ट शानू, शानू के अलावा बाकी सब लोगों ने सही आंसर किया है, ठीक। इंपॉर्टेंट केस है हमारा, लैंडमार्क केस है ट्रांसजेंडर के रिस्पेक्ट में, और आने वाले एग्जाम्स के लिए तो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। क्लियर, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Next question on your screen now, who among the following is not a public servant? जल्दी से बताइए, ठीक। नीचे दर्शाए हुए ऑप्शनों में से कौन पब्लिक सर्वेंट में नहीं आता है? पहले तो बताओ पब्लिक सर्वेंट ipc के कौन से सेक्शन में डिफाइन किया गया है, ठीक। पहला चीफ मिनिस्टर ऑफ स्टेट, दूसरा chairman of central board of film censor, ठीक, तीसरा surveyor of Indian insurance company, चौथा एम्प्लॉय ऑफ नेशनलाइज्ड बैंक। कौन से लोग जो है हमारे, वैनी जी ने सही आंसर किया है, इंद्रजीत ने सही आंसर किया है। पब्लिक सर्वेंट की जब बात होती है तो बात होती है section 21 of Indian penal code की, और ये क्वेश्चन भी Prelims के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमने देखा है कई बार जो है पब्लिक सर्वेंट कौन से सेक्शन में डिफाइन है, डायरेक्ट ये क्वेश्चन हमसे पूछ लिया गया है, ठीक। तो यहाँ पे जो पब्लिक सर्वेंट नहीं है वो है surveyor of an insurance company, हमारा पब्लिक सर्वेंट की डेफिनेशन में फॉल नहीं करता है। बाकी ये जो तीनों लोग हैं वो जो है हमारे पब्लिक सर्वेंट की कैटेगरी में फॉल करते हैं। क्लियर, सभी लोगों ने जो है इसका सही आंसर की, कुछ लोगों ने इसका गलत आंसर किया है, ठीक। तो ध्यान रखना कि chief minister, chairman of central board of film censor board, ठीक है, employment of nationalise, employee of nationalise bank जो है हमारे किस में आते हैं, ये हमारे आते हैं पब्लिक सर्वेंट के under as per section 21 of Indian penal code 1860। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, Court of justice is defined in IPC under which section? ठीक, क्या पूछ रहा है कि जो हमारा कोर्ट ऑफ जस्टिस है वो ipc के कौन से सेक्शन में डिफाइन किया गया है? Section 17, section 18, section 19 and section 20। Court of justice की बात होती है तो कोर्ट ऑफ जस्टिस हमारा पब्लिक सर्वेंट से एक सेक्शन जो है पहले डिफाइन किया गया है। ठीक, इसमें मतलब सेक्शन 21 में तो क्या डिफाइन किया है, पब्लिक सर्वेंट को डिफाइन किया है, और इससे पहले ही कोर्ट ऑफ जस्टिस की बात की गई है, तो कोर्ट ऑफ जस्टिस डिफाइन किया है हमारे सेक्शन नंबर 20 में। क्लियर, मूविंग अहेड, आगे चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन की ओर, और next section on your screen now. In which section of IPC public servant is defined? अभी मैं चिल्ला चिल्ला के बता रहा हूं, ठीक है, पब्लिक सर्वेंट कौन से सेक्शन में डिफाइन है, जल्दी से बताइए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है Prelims के लिए, इजी है लेकिन जो है डायरेक्टली ही हमसे क्वेश्चन ऐसे पूछ लिए जाते हैं starting part of Indian penal code से, जहां पे हमें हर एक चीज की, ठीक, मेल कौन होगा, पब्लिक सर्वेंट कौन होगा, कोर्ट ऑफ जस्टिस क्या है, फीमेल क्या है, एक्ट ओमिशन कहाँ है, ये जो है डायरेक्टली सेक्शन में डिफाइन किए गए हैं, इसी वजह से इनसे जो है डायरेक्ट Prelims के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। ठीक, कोई नहीं, सभी ने जो है सही आंसर दिया है। पब्लिक सर्वेंट जो डिफाइन किया गया है वो हमारे जो है बी ऑप्शन सेक्शन नंबर 21 में डिफाइन किया गया है। Next moving ahead, which one of the following is not a public servant? अच्छा, अब बताने की बारी आई है कि इनमें से कौन सा बंदा पब्लिक सर्वेंट नहीं है। पहला देखो, नॉट का बहुत ध्यान रखना है। कभी-कभी क्या होता है, हम क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं, ठीक, और जो उसमें नॉट लगा होता है या डज नॉट लगा होता है उसको नहीं पढ़ते, तो आंसर जल्दी जल्दी पढ़ने में जो है गलत कर देते हैं। अब जल्दी से बताओ, ठीक, कि हमारा कौन सा व्यक्ति पब्लिक जो है सर्वेंट नहीं है। Municipal commissioner, member of parliament, examiner of वो एमएलएस और एग्जामिनर ऑफ यूनिवर्सिटीज। जल्दी से बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। अभी तक किसी का सही आंसर नहीं आया भैया। इंद्रजीत ने कुछ बोला था, अब इंद्रजीत भी डी ऑप्शन बोल रहे हैं। देखो इसका जो सही आंसर है ना वो है member of legislative assembly are not come under the definition of section 21 of Indian Penal Code 1860। ठीक, तो option C is the correct answer. Clear, किसी भी बच्चे ने इसका सही नहीं, आस्था ने अभी एक सही आंसर दिया है। आगे चलते हैं, वैनी जी ने अब सही आंसर दिया है। ठीक, क्या मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबलीज जो होते हैं, ठीक, वो हमारे पब्लिक सर्वेंट नहीं होते। मूविंग अहेड, आगे चलते हैं। Who among the following is not a public servant according to section 21 of Indian Penal Code 1860? जल्दी से बताइए इसका answer. Chief minister and prime minister, दूसरा जजेस एंड मजिस्ट्रेट, तीसरा government servant appointed on deputation, चौथा प्रिंसिपल ऑफ गवर्नमेंट कॉलेज।
देखते हैं इसका जो है सही आंसर कौन देता है। इस क्वेश्चन पे आ जाओ फटाफट। क्या पूछ रहा है, नॉट लगा हुआ है, नॉट को नहीं खाना है, ठीक, नॉट को ध्यान से पढ़ना है। जहां पे नॉट आ जाता है वहां पे क्वेश्चन हमारा पूरा का पूरा उल्टा हो जाता है, उसका अपोजिट आंसर हमें करना होता है, ठीक। तो यहाँ पे पूछ रहा है एज पर सेक्शन 21, ठीक, पब्लिक सर्वेंट में कौन कौन नहीं आता है, चीफ मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर, जज, मजिस्ट्रेट, गवर्नमेंट सर्वेंट अपॉइंटेड ऑन डेप्यूटेशन और प्रिंसिपल ऑफ गवर्नमेंट कॉलेज। जल्दी से इसका आंसर कीजिए। भैया पूछ क्या रहा है, लोग आंसर कर रहे हैं आंख बंद करके। पब्लिक सर्वेंट की नहीं पूछ रहा, कौन नहीं आएगा ये आंसर क्वेश्चन पूछ रहा है। डे ड्रीम्स ने इसका सही आंसर दिया है, बिल्कुल सही आंसर उन्हीं का आया है, बाकी किसी बच्चे ने इसका सही आंसर नहीं दिया, ठीक। लक्ष्मी जी ने इसका सही आंसर दिया है, ठीक। तो ऑप्शन कौन सा, ब्लॉसम सिस्टर ने सही आंसर दिया है, ठीक। Option D is the correct answer. Principal of government college जो है पब्लिक सर्वेंट जो हमारे सेक्शन 21 ऑफ ipc है उसके अंदर नहीं आते हैं। बाकी चीफ मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर आते हैं, जज मजिस्ट्रेट आते हैं, गवर्नमेंट सर्वेंट जो डेप्यूटेशन पे भी अपॉइंट किए जाते हैं वो भी पब्लिक सर्वेंट की डेफिनेशन में फॉल करते हैं। क्लियर, बहुत अच्छे। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। Movable property under Indian penal code is defined, ठीक। मूवेबल प्रॉपर्टी की बात हो रही है कि मूवेबल प्रॉपर्टी जो है हमारी किस सेक्शन में डिफाइन है ipc के, section 21, section 22, section 23 and section 24। Bushra Fatima का कमेंट आया, सर आप मेरा नाम नहीं लेते। सबका नाम लेता हूं और जो लोग सही आंसर करते हैं उनका भी नाम लेता हूं। बहुत जल्दी जल्दी चैट्स आती हैं, बहुत सारे लोग आंसर कर रहे हैं ना तो ऊपर चली जाती हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, ठीक। सबका नाम जैसे मेरे सही आंसर आता है मैं सबका नाम लेता हूं। तो देखो मूवेबल प्रॉपर्टी की बात होती है, मूवेबल प्रॉपर्टी के रिस्पेक्ट में सेक्शन 22 ऑफ ipc हमें बताता है। अब तो ले दिया, खुश, चलो इसका आंसर है section option number B, movable property define की गई है हमारे किसमें, section 22 of Indian penal code 1860, ठीक। सबका नाम नहीं प्रियंका जी, सबका नाम लेता हूं, कमेंट्स में सही आंसर दोगे ना तब नाम लूंगा, ऐसे नहीं है सर मेरा नाम लो मेरा नाम लो, ऐसे नहीं होगा। जो बच्चा सही आंसर देगा और जल्दी आंसर देगा, ठीक, उसका नाम पहले आएगा, मैं उसका नाम लेता हूं। आगे चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नाम लेने का कोई बात नहीं है, जितने भी लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं सबके नाम मुझे ध्यान है, ठीक। डेली जितने नए जुड़ते हैं उनके भी ध्यान है, और कौन कितने सही आंसर दे रहा है, किसकी कितनी तैयारी है, ये भी मुझे ध्यान है, ठीक। तो नाम से कुछ नहीं होता है, ठीक। ये जो है आप फोकस करिए क्वेश्चंस पे, और जिस जो सबसे पहले आंसर करता है वही जो है मुझे दिखाई देते हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
रॉन्गफुल गेन मीन्स, ओहो बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, देखते हैं किस बच्चे ने अंदर से पढ़ रखा है। सेक्शन तो सबने याद कर लिए हैं और बार बार एक चीज आपको बता रहा हूं, हट जाता हूं देख लेना, ठीक। रॉन्गफुल गेन मीन्स पहले समझ लो कि बार बार ये चीज बता रहा हूं कि जितने भी सेक्शन हमारे कहां तक, सेक्शन 43 तक, ठीक, INDIAN PENAL CODE में बताए गए हैं ना, वो सारे के सारे सेक्शन आपके Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है। डायरेक्ट क्वेश्चन उनसे पूछे जाते हैं कि हमारा वर्ड एक्ट कौन से में डिफाइन है, ओमिशन कौन से में डिफाइन है, रॉन्गफुल गेन कहाँ डिफाइन है, डिसऑनेस्टली कहाँ डिफाइन है, पब्लिक सर्वेंट कहाँ डिफाइन है, मैन कहाँ डिफाइन है, वुमेन कहाँ डिफाइन है। तो ये सारे के सारे डेफिनेशन ही है आईपी ipc के, जो आगे इनसे रिलेट करके पढ़ते हैं। तो ये डायरेक्ट Prelims में इनसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। अब आ जाइए इस क्वेश्चन पे, मैं हट जाता हूं, ऑप्शन पढ़ लीजिए। रॉन्गफुल गेन मीन, पहला, a gain by lawful means of property which the person gaining is not entitled. दूसरा, a gain by unlawful means of property to which the person gaining is not legally entitled. तीसरा, a gaining by unlawful means of property which the person gaining is entitled, ठीक, या फिर option D all of the above. इसका जो है सही आंसर बताइए। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, और सारे ही बच्चों ने इसका सही आंसर किया है। रॉन्गफुल गेन का मतलब होता है a gain by unlawful means of property to which the person gaining is not legally entitled. कहने का मतलब यह है कि कोई भी व्यक्ति है वो क्या कर रहा है, अनलॉफुल तरीके से किसी प्रॉपर्टी को ले रहा है और वो जो है उस प्रॉपर्टी को लेने के लिए एंटाइटल्ड नहीं है। ये है हमारे रॉन्गफुल गेन की डेफिनेशन। क्लियर? आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। Word dishonestly as defined in section 24 of IPC means. Dishonest word का मीनिंग क्या है? पहला, with the intention of causing wrongful gain to one person. दूसरा, with the intention of causing wrongful loss to another person. तीसरा, with the intention of causing wrongful gain to one person and with the intention of causing wrongful loss to another person, या फिर all of the above are the correct options. बात हो रही है डिसऑनेस्टली की, ठीक। डिसऑनेस्टली के रिस्पेक्ट में अभी तक किसी का सही आंसर नहीं आया है। शिक्षा मलिक जी का एक सही आंसर है, ब्लॉसम सिस्टर्स का एक सही आंसर है, ठीक, वैनी जी ने सही आंसर किया है, बाकी सानू जी ने सही आंसर किया है, ठीक, अभी तक किसी का सही आंसर नहीं आया है, ठीक। बात होती है, शानू जी ने सही आंसर किया है डिसऑनेस्टली की, तो डिसऑनेस्टली का मतलब है with the intention of causing wrongful gain to one person and with the intention of causing wrongful loss to another person. ये जो है सही ऑप्शन है, यही डेफिनेशन प्रोवाइड की गई है हमारे सेक्शन 24 ऑफ INDIAN PENAL CODE, जिसमें डिसऑनेस्टली वर्ड को डिफाइन किया गया है। क्लियर? आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, Counterfeit under ipc is defined. Counterfeit coins की बात, काउंटरफीट की जो है, काउंटरफीट कॉइन्स नहीं, वो सेक्शन अलग है, ठीक। काउंटरफीट की बात यहाँ पे हमारे कौन से सेक्शन में की गई है? Section 30, section 28, section 29 and section 27। देखो काउंटरफीट को जो डिफाइन किया गया ना ipc में, वो हमारे सेक्शन 28 में किया गया है। बहुत ही सिंपल और इजी क्वेश्चन है, ठीक। सेक्शन 28 में काउंटरफीट की डेफिनेशन दी गई है, तो जितने भी बच्चों ने आंसर किया है वो इसका सही आंसर ही किया है, एक्सेप्ट दिया एडवोकेट जी ने, ठीक। तो 28 is the correct answer of this question. Clear. आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, electronic record under ipc is defined, ठीक। Section 29, section 29A, section 29B और सेक्शन 29D। इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड की बात हो गई है, अमेंडमेंट से ये सेक्शन जोड़ा गया है, ठीक। तो किस अमेंडमेंट से जो है इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड को INDIAN PENAL CODE में जोड़ा गया है, जल्दी से बताइए। सभी लोगों ने इसका सही आंसर दिया है। जो इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड की बात जोड़ी गई है वो जोड़ी गई है section 29 A of Indian penal code में, ठीक। और बी इसका क्या है, बी इसका करेक्ट आंसर है। क्लियर। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, which one of the following is not a valuable security, ठीक। वैल्यूएबल सिक्योरिटी पूछ रहे हैं कि कौन सी चीज इसमें वैल्यूएबल सिक्योरिटी में नहीं आती है। ऑप्शन 1 पहला a postal receipt for an insured parcel, दूसरा ए रेंट नोट, तीसरा ए प्रोमिसरी नोट, चौथा ए डीड ऑफ डाइवोर्स। देखते हैं इसका सही आंसर कितने लोग देते हैं। कौन सा हमारा वैल्यूएबल सिक्योरिटी नहीं है। किसी भी बच्चे ने इसका सही आंसर नहीं दिया है, अभी तक किसी का सही आंसर नहीं आया। देखते हैं जितने लोग जुड़े हैं एक आध तो सही देगा, अब भी किसी का सही आंसर नहीं आया है। अब तो एक ही ऑप्शन बचा है तो सही आंसर आ ही जाएगा। लक्ष्मी जी ने इसका सही आंसर दिया है। इसका जो है सही आंसर है a postal receipt for an insured parcel is not comes under the valuable security as per Indian penal code 1860। तो A is the correct answer. A rent note, जो रेंट नोट होते हैं वो हमारे वैल्यूएबल सिक्योरिटी होते हैं, प्रोमिसरी नोट भी होते हैं और डीड ऑफ डाइवोर्स भी हमारी जो है क्या है, वैल्यूएबल सिक्योरिटीज के अंदर आती है INDIAN PENal CODE के अकॉर्डिंग, ठीक। कौन से नहीं आते? Postal receipt for an insured parcel जो है हमारे नहीं आते हैं किसमें, वैल्यूएबल सिक्योरिटीज में।
मूविंग अहेड, आगे चलते हैं। Which one of the following section of Indian Penal Code 1860 define the word act? ठीक, एक्ट को कौन से सेक्शन में परिभाषित किया गया है या डिफाइन किया गया है ipc 1860 के? Section 32, section 33, section 23 and section 24। जल्दी से इसका सही आंसर दीजिए, इसका तो सही आंसर आना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट। एक्ट और ओमिशन की जब बात आती है तो Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन दोनों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और बार-बार रिपीटेडली देखा गया है कि एक्ट और ओमिशन जो है हमसे डायरेक्टली पूछ लिया जाता है Prelims में कि किस जो है INDIAN PENAL CODE के किस सेक्शन में इनको डिफाइन किया गया है। अभी तक जितने भी लोगों ने आंसर किया है वो वही बिल्कुल सही आंसर किया है। एक्ट जो है डिफाइन किया गया है हमारे section 33 of Indian penal code में। क्लियर, बहुत अच्छे, सबने सही आंसर किया है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। The phrase in the furtherance of common intention of all used in section 34 of Indian Penal Code is, ठीक, ये जो हमारे in furtherance of common intention of all word को जो इस्तेमाल किया गया है section 34 of Indian penal code में, ये क्या हमारे ipc के ओरिजिनल ड्राफ्ट में था, इसको ऐड किया गया अमेंडमेंट 1870 से, नॉट एट ऑल देयर या अभी तक नहीं है, added by the amendment act eighteen nineteen eighty six से। इसका सही आंसर बताइए। In furtherance of section 34 किस व्यक्ति ने ढंग से पढ़ा है उसको इसका आंसर पता होगा। इंद्रजीत, अर्चू, डे ड्रीम्स, जितेंद्र शर्मा जी, इन सबके जो है सही आंसर आए हैं। देखो, in furtherance of common intention in all जो है सेक्शन 34 जो कॉमन इंटेंशन की बात करता है, ठीक, इसको जोड़ा गया है बाय, इसको ऐड किया गया है हमारे सेक्शन 34 में बाय अमेंडमेंट एक्ट 1870 के अमेंडमेंट से। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा। अभी ही जो है जाकर इस चीज को अपने सेक्शन 34 के सामने लिख दो, जिससे कि बार बार ये गलती आपके साथ नहीं हो। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Common intention under section 34 means, जल्दी से बताओ कॉमन इंटेंशन अंडर सेक्शन 34 क्या इसका मतलब है। पहला सेम इंटेंशन, दूसरा सिमिलर इंटेंशन, तीसरा intention is known and is shared by each of the person committing criminal act, चौथा evil intention with similar object. जल्दी से बताइए इसका जो है सही आंसर कौन सा होगा। देखते हैं इसका सही आंसर कौन देता है। यहां पे बात हो रही है सेक्शन 34 कॉमन इंटेंशन के रिस्पेक्ट में, इसका जो है लिटरल मीनिंग क्या है, इसका मतलब क्या है।
देखो कॉमन इंटेंशन की जब बात होती है तो बात होती है सेक्शन 34 की, ठीक। और जब कॉमन इंटेंशन की बात होती है तो इससे रिलेटेड एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट केस लॉ है। देखते हैं कौन सा बच्चा कॉमन इंटेंशन के ऊपर जो है उस लैंडमार्क जजमेंट का नाम सबसे पहले कमेंट में लिखता है। और कॉमन इंटेंशन से लिटरल मीनिंग है हमारा के सिमिलर इंटेंशन, तो B is the correct answer of this question. Clear? ठीक, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, और next question on your screen, section 34 of Indian penal code, ठीक, 1860 क्रिएट्स अ सब्सटेंसिव ऑफेंस, ठीक, B is a rule of evidence, C both A and B, D none of the above. बहुत बार ये क्वेश्चन Prelims में आया है और बहुत बार हर एक Prelims में आपको, मोस्टली Prelims में आपको देखने को मिलता है, ठीक। तो देखते हैं इसका जो है सही आंसर कौन करता है। Section 34 of Indian penal code क्या करता है, क्रिएट करता है कोई सब्सटेंटिव ऑफेंस को, या फिर ये एक रूल ऑफ एविडेंस है, या फिर दोनों ही है, या फिर कुछ भी नहीं है। देखो इसका जो सही आंसर है ना वो है सेक्शन 34 जो है रूल ऑफ एविडेंस कहा जाता है, ठीक। क्या कहा जाता है? Option B rule of evidence कहा जाता है। ये जो है क्या है, कोई भी अलग से ऑफेंस को क्रिएट नहीं करता, क्योंकि यहाँ पे बात होती है इंटेंशन की, तो जिस भी ऑफेंस को करने के लिए इंटेंशन की रिक्वायरमेंट होती है तब जो है सेक्शन 34 को हमेशा हम जो है किसी भी सेक्शन के साथ रेड विथ करते हैं, मतलब लगा के पढ़ते हैं। तो यहाँ पे सेक्शन 34 अलग से कोई ऑफेंस क्रिएट नहीं कर रहा है, क्या कर रहा है कि किसी भी जो है ऑफेंस जो हुआ है उसके साथ क्या हो रहा है, ऑफेंस होने के साथ में हम सेक्शन 34 को लगा के पढ़ रहे हैं, जब एक या एक से दो या दो से ज्यादा व्यक्ति किसी भी ऑफेंस को कर रहे हैं। तो सेक्शन 34 को देखा जाए तो इस क्वेश्चन के ऑप्शंस के हिसाब से it is a rule of evidence, option B is the correct answer. Clear? Moving ahead, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which one of the following recognise the principle of vicarious criminal liability under Indian penal code 1860? ठीक, यहाँ पे सेक्शन 34 ऑप्शन में है, सेक्शन 149 ऑप्शन में है, ठीक, बोथ ए एंड बी और नन ऑफ द एबव। क्या कह रहा है कि INDIAN PENAL CODE में रिकॉग्नाइज किया है principle of vicarious liability under section one under Indian penal code 1860, ठीक। तो इसमें वाइकेरियस लाइबिलिटी का जो प्रिंसिपल है वो कौन-कौन से केसेस में प्रोवाइड किया गया है, जल्दी से बताइए। सेक्शन 34, सेक्शन 149 दोनों में या फिर किसी में भी नहीं। वाइकेरियस लाइबिलिटी का प्रिंसिपल समझते हो, मास्टर सर्वेंट, ठीक, मास्टर सर्वेंट का जो रिलेशन होता है कि मैंने किसी भी बच्चे को रखा है या फिर किसी भी बंदे को रखा है और अपने बिहाफ पे काम करने के लिए, और वो जो है कोई भी ऑफेंस कर देता है तो लाइबिलिटी मेरी भी बनती है, क्योंकि वो काम किसके बिहाफ पे कर रहा है, मेरे बिहाफ पे कर रहा है। ठीक, तो वाइकेरियस लाइबिलिटी का जो प्रिंसिपल है वो हमारे कौन से सेक्शंस में ipc को देखने को मिलता है। सभी लोगों ने इसका सही आंसर किया है section 34 and section 149। Option C is the correct answer. दोनों में ही वाइकेरियस क्रिमिनल लाइबिलिटी का कॉन्सेप्ट हमें देखने को मिलता है, तो सी इसका सही आंसर चलता है, होता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Unlawful assembly is defined in which of the following section of IPC? बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि अनलॉफुल असेंबली को INDIAN PENAL CODE के किस सेक्शन में डिफाइन किया गया है? सेक्शन 34, सेक्शन 149, सेक्शन 146 और नन ऑफ द अबव। जल्दी से बताइए, किसी ने भी सही आंसर नहीं दिया, जल्दी से। श्रीमी श्रीवास्तव जी ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, option D is the correct answer, क्योंकि अनलॉफुल असेंबली की जब बात होती है तो बात होती है सेक्शन 141 ऑफ INDIAN PENAL CODE की, और यहाँ पे 141 जो है क्या है, ऑप्शन में ही नहीं है, तो इसका डी आंसर करेक्ट होगा। अनलॉफुल असेंबली किसमें डिफाइन किया गया है, अभी जल्दी से याद कर लो, अनलॉफुल असेंबली डिफाइन किया गया है section 141 of INDIAN PENAL CODE में। ठीक, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, और अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये रहा। The following cases related to the principle of joint liability. पहला महबूब शाह वर्सेस एम्परर, दूसरा ऑप्शन आर वर्सेस अर्नोल्ड, तीसरा आर वर्सेस हैंस, चौथा आर वर्सेस प्रिंस। बात हो रही है प्रिंसिपल ऑफ जॉइंट लाइबिलिटी की। प्रिंसिपल ऑफ जॉइंट लाइबिलिटी हमारा कहां पर, किस केस में डिफाइन किया गया है, या फिर प्रिंसिपल ऑफ जॉइंट लाइबिलिटी से कौन सा केस रिलेट करता है। जल्दी से ऑप्शन आपके सामने है, आंसर कीजिए। सभी लोगों ने सही आंसर किया है। महबूब शाह वर्सेस एम्परर जो है हमारा प्रिंसिपल ऑफ जॉइंट लाइबिलिटी को बताता है और इसका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। ठीक, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। Which one of the following is known as Indus river case. ठीक, ये जो केस आपके सामने दर्शाए गए हैं इन चारों में से इंडस रिवर केस को, ठीक, कौन इंडस रिवर केस किस केस को बोला जाता है। ठीक, जल्दी से ऑप्शन पढ़ लीजिए, चार चार ऑप्शन आपके सामने हैं। ठीक, पहला दुखमोचन पांडे केस, दूसरा महबूब शाह केस, तीसरा बीरेंद्र कुमार घोष केस, चौथा स्वर्ण सिंह केस। जल्दी से बताइए।
किसी भी बच्चे ने इसका सही आंसर नहीं किया, ये तो बहुत गलत बात है। मानवी राय का एक सही आंसर आया है, बुशरा फातिमा का सही आंसर आया है, इंद्रजीत का सही आंसर आया है। ठीक, जो इंडस रिवर केस है वो बोला जाता है महबूब शाह केस को, और ये Prelims में बहुत ही इंपॉर्टेंट है और देख लेना आ जाएगा तब जो है नहीं समझ पाओगे। महबूब शाह केस जो है उसको इंडस रिवर केस बोला जाता है। क्लियर, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, which one of the following case is related to common intention. जल्दी से बताओ कॉमन इंटेंशन की बात जो है इन केसों में से किसमें की गई है? आर वर्सेस गोविंदा, दूसरा महबूब शाह वर्सेस एम्परर, तीसरा आर वर्सेस प्रिंस, चौथा डीडीपी वर्सेस ब्रीड। जल्दी से बताइए किसकी बात हो रही है? बात हो रही है यहाँ पे कॉमन इंटेंशन की। कॉमन इंटेंशन का कौन सा लैंडमार्क जजमेंट है इन चारों में से? शिवानी सिंह कह रही है मैंने आंसर किया, मैंने देखा आपने आंसर किया। ठीक, यहां पे इसका सही आंसर है कॉमन इंटेंशन से रिलेटेड केस है Mehboob Shah versus emperor. B is the correct option of this question. Clear, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, common intention signifies. Common intention से आप क्या समझते हो? पहला सेम इंटेंशन, दूसरा प्री अरेंज्ड प्लान, तीसरा कॉमन नॉलेज, चौथा सिमिलर इंटेंशन। ठीक, कॉमन इंटेंशन क्या सिग्निफाई करता है? कॉमन इंटेंशन का मतलब होता है दो व्यक्तियों की एक ही राय। ठीक, दो व्यक्तियों की एक ही राय एक ही ऑफेंस को करने के लिए कब बनेगी? जब वो किसी भी चीज का प्री अरेंजमेंट करेंगे, प्री प्लान्ड चीजें करेंगे, तभी उनकी कॉमन इंटेंशन बन सकती है। तो option B is the correct answer of this question. Clear, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। For the application of section 34 of Indian Penal Code, it is necessary that criminal act must have been done by. ठीक, यहां पे कह रहा है कि धारा 34 ऑफ INDIAN PENAL CODE के अकॉर्डिंग कौन सी नेसेसरी कंडीशन है जिसमें कि एक क्राइम को करने के लिए कितने पर्सन का होना जरूरी है। पहला ऑप्शन एटलीस्ट 2 पर्सन, दूसरा एटलीस्ट 5 पर्सन, तीसरा more than 2 but less than 5, चौथा मोर देन 1 पर्सन। बताइए एज पर सेक्शन 34, ठीक, कॉमन इंटेंशन से कोई भी क्राइम करने के लिए कितने लोगों की आवश्यकता होती है? सब जो है धूर में लठ लगा रहे हैं, किसी को भी आंसर नहीं पता है। कल के सेशन में अनाउंसमेंट किया था कि पढ़ के आना है, फिर भी अभी तक नहीं पढ़ के आए हैं। ठीक, कॉमन इंटेंशन के लिए एटलीस्ट 2 पर्सनों की जरूरत होगी। कितने की?
एटलीस्ट दो पर्सनों की, ठीक। तो यहाँ पे A option is the correct answer. अगर एटलीस्ट टू पर्सन नहीं होता तो आपका डी ऑप्शन हो जाता सही, मोर देन वन पर्सन, ठीक। तो एटलीस्ट का है तो एटलीस्ट को प्रायोरिटी दी जाएगी और एटलीस्ट टू पर्सन का ऑप्शन है तो ए इसका सही आंसर होगा। जब ये चीज यहाँ पे नहीं होगी ना, ये चीज यहाँ पे नहीं होगी तो आप जो है डी ऑप्शन इसका मार्क करके आएंगे, तब ये जो है सही होगा, ठीक। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, Distinction between section 34 and 149 of IPC has been authoritatively expounded by the Supreme Court in which case? ठीक, क्या कह रहे हैं कि difference between section 34 and section 149 जो है ipc का किस केस में दिया गया। पहला ऑप्शन है state of Maharashtra versus M S George, दूसरा है Gurudev Singh versus state of Punjab, तीसरा है Ram Kumar versus state of Haryana, चौथा है Nanak Chand versus state of Punjab. Bushra ने बस सही आंसर किया इस क्वेश्चन का अभी तक। अब मानवी राय का सही आंसर आया है, ऑप्शन इंद्रजीत ने सही आंसर किया है, शिवानी सिंह ने सही आंसर किया है, ठीक। जो डिफरेंस बताया गया है सेक्शन 34 और सेक्शन 149 का, वो Nanak Chand versus state of Punjab के केस में बताया गया है। क्लियर। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, In certain situation, common intention may be developed suddenly on the spot and such common intention may be inferred from the facts and circumstances of the case and the conduct of accused. It was held in. पहला Rishidev Pandey versus state of UP, दूसरा Major Singh versus state of Punjab, तीसरा महबूब शाह वर्सेस एम्परर, चौथा J M Desai versus state of Bombay. इसका जल्दी से सही आंसर कीजिए, कितने लोगों को ये क्वेश्चन आता है। बुशरा जी ने बिल्कुल इसका सही आंसर किया है, ठीक। देखो इस ये जो स्टेटमेंट है ना, ये स्टेटमेंट निकाली गई है Rishidev Pandey versus state of UP के केस से, ठीक। और ये यूपी का ही केस है, इस वजह से यूपी के Prelims के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्लियर। तो आज के सेशन में हमने डिस्कस किया है जो है क्या, हमने डिस्कस किया है सेक्शन 34 तक के सारे के सारे इंपॉर्टेंट प्रोविजंस, सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमारे सेक्शन 34 तक बनते हैं। क्लियर। तो अब जो है कल के सेशन में कहां तक पढ़ के आना है, कोई मुझे कमेंट्स में बताएगा जल्दी से।
कल के सेशन में आपको पढ़ के आना है section number 106 of Indian penal code तक, प्राइवेट डिफेंस तक आपको पढ़ के आना है, वहां तक के MCQs की प्रैक्टिस होगी। और अब एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है मेरे द्वारा कि जितने भी लोग मेरे साथ डेली जुड़ते हैं वो अपने भाई बंधुओं दोस्तों को सबको बताएं कि UP judiciary की जो है टारगेट UP judiciary की सीरीज जो चलाई जा रही है StudyIQ द्वारा, वो डेली शाम को छह बजे जो है MCQs practice कराई जाती है। मिलते हैं मंडे की क्लास में छह बजे। उससे पहले अनाउंसमेंट है कि जो है most valuable course for UP, जो बच्चे यूपी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये जो कोर्स बनाया गया है StudyIQ द्वारा, ये सिर्फ और सिर्फ बारह हजार चार सौ निन्यानवे का है। अगर आप करते हैं मेरा कोड यूज एपीयू, ठीक, अपूर्व अपू जब कोड यूज करोगे तो ये आपको मिल जाएगा सिर्फ और सिर्फ बारह हजार चार सौ निन्यानवे में। और अगर इसी की डबल वैलिडिटी चाहिए तो पंद्रह हजार रुपये में एपीयू के कोड के साथ ये आपको मिल जाता है। इसमें हमने पूरा यूपी का कंपाइलेशन आपको दिया है मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से एज वेल एज Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसमें हमने कवर अप किए हैं सारे के सारे Major laws, सारे के सारे Minor laws, सारे के सारे यूपी के Local Laws, जो सिलेबस अमेंड हो गया है वो सारी चीजें भी इस कोर्स में आपको स्पेसिफिकली प्रोवाइड कराई जाएंगी। और जो टीचर्स आपको पढ़ाते हैं, ठीक, वो जो है क्या है, जो टीचर्स आपको पढ़ाते हैं वही बैठ के आपके लाइव डाउट सॉल्व करते हैं और आपको बताते हैं कि किस स्टेट की तैयारी किस प्लेटफॉर्म से और ठीक है कौन से डायरेक्शन में आपको करनी है। ठीक, तो आप अगर खरीदना चाहते हैं और यूपी को जो है टारगेट करके आप सोचना चाहते हैं चार साल बाद यूपी का एग्जाम आ रहा है और इस बार तो निकाल ही देना है, तो जल्दी से फटाक से StudyIQ Judiciary पे जाइए गूगल पे और वहां पे जो है UP judiciary का जो स्मार्ट कोर्स है उसको अपूर्व जेयूडी का अपूर्व का कोड लगाकर जो है आप बारह हजार चार सौ निन्यानवे में क्या कर सकते हैं, आप खरीद सकते हैं और हमारे साथ जुड़ के अपनी तैयारी को और यूपी को टारगेट करके क्वालिफाई कर सकते हैं। क्लियर? मिलते हैं कल के सेशन में। कल जो है INDIAN PENAL CODE का पार्ट नंबर टू होगा और इसमें डिस्कस करेंगे सेक्शन 35 से लेकर 106 तक के सारे इंपॉर्टेंट MCQs को। क्लियर? वैनी जी बोल रहे हैं सर लीगल Current Affairs भी तैयार कर लीजिए। देखो बेटा पहले कोर तैयार करा दूं ना एक बार, एक बार पहले कोर तैयार हो जाए आपका। जैसे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का मैंने आर्टिकल वन से लेकर लास्ट तक पूरा कवर किया है, शेड्यूल तक, जितने भी कॉन्स्टिट्यूशन हिस्ट्री से क्वेश्चन बनते थे वो भी कवर कर दिए। तो कॉन्स्टिट्यूशन का एक कंपाइलेशन आपको दे दिया कि भैया इतना पढ़ के चले जाओ, एटलीस्ट सेवेंटी टू जो है सेवेंटी फाइव परसेंट MCQs आपको वहीं से देखने को मिलेंगे। ऐसे ही एक एक करके सारे स्टेट्स के वो सारे यूपी के सब्जेक्ट जो है मैं आपको यहाँ पे करा रहा हूं। और इसके बाद क्या होगा, इसके बाद जो है जैसे ही ये सारे के सारे प्रैक्टिस आप कर लोगे ना, पढ़ा सबने बराबर होता है, ठीक।
पढ़ा सबने बराबर होता है, बस कमी किस चीज़ की होती है कि हमने उसकी प्रैक्टिस नहीं की हुई, ठीक। प्रैक्टिस नहीं की तो जब एग्जाम में जाते हैं तो वो वहां पे हमारे हाथ पैर फूलने लगते हैं, ठीक। तो ऐसे सिचुएशन से बचने के लिए हम अभी से ही प्रैक्टिस कर रहे हैं, ठीक। और डेली मैं ये मानता हूं कि लगभग हम साठ सत्तर क्वेश्चन जो है एक घंटे की क्लास में कर लेते हैं, तो ये आपकी एक गुड एवरेज अच्छी स्पीड है। और इसके बाद जैसे ही ये सारे सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाएंगे, उसके बाद जैसे ही अनाउंसमेंट होगी ना एग्जाम की, मैराथन क्लास तीन तीन चार चार घंटे सिर्फ MCQs की प्रैक्टिस कर डालनी है, और फिर देखो कैसे यूपी को टारगेट करते हैं और कैसे निकलता है यूपी इस बार, ठीक। कल क्लास नहीं रहेगी, कल संडे है, मंडे टू सैटरडे मैं ये क्लासेस आपके लिए कंडक्ट करता हूं, ठीक। तो मंडे को मिलते हैं छह बजे, तब तक के लिए tata bye bye, take care, good night.